हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए यहाँ पर RPSC Grade 1 school teacher का सिलेबस लेके आए हैं फॉर Physics एग्जाम्स। तो आज मैं आपके लिए यहाँ पर RPSC Grade 1 school lecturership का सिलेबस लेके आया हूँ Physics एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे Physics के कैंडिडेट हो, अगर आप इस एग्जाम्स को Physics के लिए देने जा रहे हो तो ये आपके लिए है। और आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या आपका सिलेबस है Physics के लिए, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं RPSC Grade 1 Physics syllabus को, क्लियर। तो चलिए, तो सबसे पहले हम सिलेबस के बारे में डिस्कस करें। हम यहाँ पे ये डिस्कस करेंगे कि ये जो आपका सिलेबस है ये कितने हिस्सों में डिवाइडेड है, ठीक है। इसके बारे में हम पहले यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप इस पेपर को समझिए कि ये एग्ज़ाम क्या है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, मैं आपको बताता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये जो आपका Physics का पेपर है ये आपका चार पार्ट में डिवाइड है। सबसे पहले तो आप इसको देखिए कि ये जो आपका RPSC Grade 1 का पेपर है, आरपीएससी का जो ग्रेड 1 का जो पेपर है ये आपका दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक है आपका पेपर 1 और एक है आपका पेपर 2। तो पेपर 1 तो आपका जनरल स्टडीज़ का है, जनरल अवेयरनेस का है, ठीक है। तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे आने वाले किसी वीडियो में। अब हम यहाँ पे बात करते हैं पार्ट पेपर 2 के बारे में। तो पेपर 2 भी आपका यहाँ पर चार हिस्सों में डिवाइडेड है, ठीक है। एक है हमारे पास यहाँ पर पार्ट 1, एक है पार्ट 2, एक है पार्ट 3 और एक है आपका पार्ट 4, ठीक है। तो पार्ट 1 में आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे पार्ट 1 में, यह है हमारे पास पार्ट 1। तो पार्ट 1 में जो क्वेश्चन है वो है आपके टेन प्लस टू के, यानी कि इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ। और नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना है आपके यहाँ पर 55। तो 55 क्वेश्चंस आपको किससे पूछे जाएंगे, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की क्लास से। और टोटल मार्क कितना है यहाँ पे 110, यानी कि 2 मार्क का ये एक क्वेश्चन यहाँ पे होने वाला है। उसके बाद है आपका पार्ट 2। पार्ट 2 में आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, मतलब किसके, ग्रेजुएशन लेवल के। तो अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन पढ़ रखा है, ठीक है, तो उसके क्वेश्चन आपको आएंगे यहाँ पे। तो ये है, और ये भी आपके 55 क्वेश्चंस यहाँ पे आपको पूछे जाएंगे, मतलब 2 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पर आपको आएंगे। और इसका भी कितना है, 110 का। आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको ग्रेजुएशन और इलेवन ट्वेल्थ से ही आपके आएंगे, तो आप इनके ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए। अब बात करते हैं आपके पार्ट थर्ड की। तो पार्ट थर्ड में आपको यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे, यानी कि पीजी से।
आपके यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे और क्वेश्चंस के आप देखिए कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे, केवल 10 क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे पीजी के, यानी कि हाई स्टैंडर्ड के केवल 10 क्वेश्चन ही आपको आएंगे और ये भी आपके 2 मार्क्स के हैं, ठीक है। तो 20 मार्क्स का पेपर तो आपको पीजी से पूछा जाएगा। उसके बाद जो आपने बीएड कर रखा है, ठीक है, टीचिंग एबिलिटी के क्वेश्चन यानी कि टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछे जाएंगे, जो कि है आपके यहाँ पे 30 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और 2 मार्क्स का यहाँ पे है, मतलब 60 मार्क्स का। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं आपके 150 और टोटल नंबर ऑफ मार्किंग कितनी है आपकी यहाँ पर 300, यानी कि 150 क्वेश्चंस आएंगे जो कि आपका 300 मार्क्स का पेपर बनेगा, ठीक है। तो मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ, तो कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन ये निकला कि आपको 11th और 12th पे विशेष रूप से ध्यान देना है, क्योंकि 55 मार्क्स का पेपर यहाँ से आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर क्या देखना है, उसके बाद आपको यहाँ पर ये देखना है कि 300 कि आपको यहाँ पर, ठीक है, ग्रेजुएशन से पार्ट 2 यानी कि जो आपका ग्रेजुएशन है उससे भी आपके 55 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक। और आप एक चीज़ का और ध्यान रखें कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग कितनी दिखाई गई है आपको, 1/3 की, तो 1/3 आपके यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होने वाली है, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो मैंने आपको बता दिया कि एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है। अब हम सिलेबस की तरफ चलते हैं। तो अब जब आप यहाँ पे सिलेबस देखेंगे, ठीक है, तो सिलेबस क्या है आपका, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेबस। देखो पेपर 2 है ये हमारा, पेपर 1 मैंने आपको बताया general studies, general awareness, general science, जो भी आप इसको बोलना चाहो। तो पेपर 1 के बारे में हम बात करते हैं। तो पेपर 1 है आपका सीनियर सेकेंडरी स्टैंडर्ड का, मतलब 10+2 का ये आपका पेपर है, इलेवन ट्वेल्थ का। तो आप देखेंगे इसका सिलेबस क्या है, इसका सिलेबस है आपका फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट्स, ठीक है। तो फिजिकल वर्ल्ड्स एंड मेजरमेंट्स ये इसका सिलेबस है, यानी कि डायमेंशन एनालिसिस हो गया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ड्राइव यूनिट्स लिखा गया है, system of units, dimensions फॉर्मूले और आपको एक्यूरेसी, एरर्स, ये सब आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। तो ये है आपका पहला टॉपिक। उसके बाद है आपका मोशन, ठीक है, कि मोशंस क्या है, वन डायमेंशनल मोशंस क्या होता है, है ना, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशंस क्या होता है, टू डायमेंशन मोशंस क्या होता है। तो आपको यहाँ पे मोशंस के बारे में पता होना चाहिए कि one dimension, two dimension motions क्या होता है, ठीक। वेक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसके ऊपर मैं इंपॉर्टेंट लिख रहा हूँ, ये तो आपको पढ़ के ही जाना है। क्यों, वेक्टर का यूज आपका आगे इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में भी होगा, क्लासिकल मैकेनिक्स में भी होगा, क्वांटम मैकेनिक्स में भी होगा। तो वेक्टर तो ये मान के चलो घोल के पीना है, ठीक है, अच्छे से कि डायरेक्शंस कैसे निकालते हैं। उसके बाद है आपका यहाँ पे लॉज ऑफ मोशन की न्यू की first second third law of motion क्या होते हैं, ठीक है, impulse momentum, conservation of linear momentum क्या होते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे कोलिजन वाले भी मिल सकते हैं, हेड टू हेड कोलिजन्स क्या होते हैं, किसी एंगल पे कोलिजन्स क्या होते हैं। तो वहां पर आपको मोमेंटम कंजर्व करना आना चाहिए, एनर्जी कंजर्व करना आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फ्रिक्शन है, तो फ्रिक्शन के इतने क्वेश्चन तो नहीं आते हैं, लेकिन आप फिर भी देख के जा सकते हो। वर्क एनर्जी एंड पावर, तो वर्क एनर्जी पावर का ये पूरा का पूरा मैंने आपको बता रखा है सिलेबस क्या है। Work done by a constant, ये सब चीज़ें हैं। रोटेशनल मोशंस हो गया, ठीक है। उसके बाद है आपका ऑस्किलेटरी मोशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऑस्किलेटरी मोशन, ठीक है, क्योंकि ये आपका टू बॉडी प्रॉब्लम्स में भी काम आएगा। जब आप केपलर्स लॉ पढ़ोगे, जब आप स्मॉल ऑस्किलेशंस पढ़ोगे तो बहुत काम आएगा। तो पीरियोडिक मोशंस क्या होते हैं, एचएसएम क्या होते हैं, इनकी काइनेटिक और पोटेंशियल इक्वेशंस कैसे लिखते हो, kinetic energy equation, potential energy equation आप कैसे लिखते हो, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। डैम्प्ड ऑस्किलेशंस क्या होते हैं, सिंपल पेंडुलम का एग्जाम्पल बहुत बार हमसे पूछा गया है, और ये सब चीज़ें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। तो ऑस्किलेशन चैप्टर भी बहुत ज़रूरी है। उसके बाद है आपका ग्रेविटेशनल, तो ग्रेविटेशनल में आपको केपलर्स लॉ अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है, कि केपलर्स लॉ क्या होते हैं। और चीज़ें तो आपने पढ़ी रखी होंगी इलेवेंथ ट्वेल्थ में, तो ये चीज़ें हैं। उसके बाद है इलास्टिसिटी, ठीक है, तो इलास्टिसिटी भी बहुत ज़रूरी टॉपिक है, इंपॉर्टेंट। यहाँ ये सॉलिड स्टेट Physics में बहुत काम आएगा आपका। वहाँ पर आप देखोगे हुक्स लॉ का यूज होता है जब लैटिस वाइब्रेशंस होते हैं, बल्क मॉडुलस हो गया, शेयर मॉडुलस हो गया, application of elasticity behaviour of matters, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे अच्छे से पढ़ के जानी है। सरफेस टेंशन आप कर लीजिए अपने हिसाब से, इसके क्वेश्चंस बनाइए, ठीक है। लिक्विड इन मोशंस ये भी जरूरी है। लिक्विड इन मोशंस में आपको जो मेनली क्वेश्चन मिलेगा वो यहाँ से मिलेगा, है ना, coefficient of viscosity and thermal velocity और, और आपका यहाँ पे स्टोक्स लॉ, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा, और थोड़ा सा आपको बर्नौलीज थ्योरम से भी आ जाएगा, ठीक है। हल्के फुल्के क्वेश्चन आएंगे आपको, ज़्यादा इसमें नहीं जाना है आपको। मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका यहाँ पर काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस को भी आप यहाँ पे अच्छे से देख के जाना, क्योंकि इसका यूज आपको थर्मोडायनेमिक्स में भर भर के मिलेगा, स्टैटिकल मैकेनिक्स में भी आपको भर भर के मिलेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। उसके बाद है आपका हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, ये तो है ही आपका, ये तो आपका उसमें भी है, है ना, ग्रेजुएशन में भी है और आपका, पीजी में भी है। तो zeroth law, first order law और ये सब चीज़ें आपको अच्छे से करनी है। रेडिएशंस हो गया आपका, thermal radiations, perfect black body, तो ये सब चीज़ें आपको अच्छे से करके जानी है। उसके बाद आप देखोगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये आपको अच्छे से कवर करना है कि इलेक्ट्रोडायनेमिक्स क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, कैपेसिटेंस, हल्के फुल्के क्वेश्चंस आपको आएंगे, ठीक है। करंट इलेक्ट्रिसिटी, ये आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर है थोड़ा सा, क्योंकि इसका यूज आपका केवीएल और केसीएल में भी होगा आगे चल के, कि करंट की डायरेक्शंस, रेजिस्टेंस, ये सब चीज़ें क्या हैं, तो यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। फिर आपके पास है मैग्नेटिज्म्स, तो ये भी आपका, इसमें तो सभी कुछ है यार इंपॉर्टेंट, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शंस ये आपको पढ़ना है।
उसके बाद है अल्टरनेटिंग करंट, वेव ऑप्टिक्स, ठीक है, वेव ऑप्टिक्स जरूरी है, photo electric effect, nuclear physics and radioactivity, solid and semiconductor devices, ये आपको अच्छे से पढ़ना है क्योंकि सेमीकंडक्टर के ऊपर क्वेश्चंस निकल कर आ रहे हैं और न्यूक्लियर Physics के ऊपर भी, क्योंकि आजकल न्यूक्लियर Physics पे काफ़ी काम हो रहा है, ठीक है, और सेमीकंडक्टर के ऊपर भी काफ़ी काम पूरे वर्ल्ड में हो रहा है। तो ये दो टॉपिक्स अभी आपके करंट टॉपिक चल रहे हैं, इससे भी आपको यहाँ पे क्वेश्चंस मिलेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यह आपको पढ़ के जाना ही है, ठीक है। तो ये है, तो ये टॉपिक जो थे हमारे, ये आपके इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक्स हैं। तो आपने देखा कि जो हमारा टेन प्लस टू है, यहाँ से आपको ट्वेंटी एट यूनिट्स आपको करनी है, ठीक है। तो ट्वेंटी एट यूनिट्स आपकी यहाँ पर आ रही हैं। उसके बाद, ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन लेवल का। तो ग्रेजुएशन लेवल में आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं मैं आपको बता देता हूँ उसका थोड़ा सिलेबस ग्रेजुएशन लेवल का। तो ग्रेजुएशन लेवल का जो हमारे पास सिलेबस है वो कुछ इस तरीके का है, ठीक है। तो इसको भी हम देख लेते हैं। तो ग्रेजुएशन लेवल का जो आपको सिलेबस मिलेगा उसमें मैं आपको बता दूं क्या क्या चीज़ें हैं। एक है आपके पास मैकेनिक्स, ठीक है। तो मैकेनिक्स में आपको यहाँ पर एस टी आर अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। एस टी आर हो गया, लैग्रेंजियन हो गया, है ना, लैग्रेंजियन हो गया, हैमिल्टोनियन हो गया। तो ये टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ के जाने हैं। केपलर्स लॉज हो गए, ठीक है, और स्पेशल थ्योरी ऑफ ऐसी चीजें हो गई। तो एस टी आर हो गया, लैग्रेंजियन हो गया, हैमिल्टोनियन हो गया, और तो ये सारे के सारे टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। फेज डायग्राम, ठीक है, तो फेज डायग्राम, तो ये सारे टॉपिक को आपको अच्छे से यहाँ पे कवर करना है, ठीक है। उसके बाद है आपका small oscillations, Kepler's law, two body problem, तो ये चीजें हैं। सेकंड आपके पास यहाँ पर क्या चीज है, सेकंड आपके पास यहाँ पे ई एम टी, जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी। इसमें आपके पास हो जाएगा, इसमें आपके पास है बाउंड्री कंडीशंस, ठीक है, scalar and vector potential, Maxwell equations, dielectric, polarisation, bound charge, और आपका है पॉइंटिंग वेक्टर, और आपका है कंडक्टर्स, है ना, electromagnetic wave in free space. तो ये सारे टॉपिक आपके एएमटी में आपको करके जाने हैं, और वो तो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और मैग्नेटोस्टैटिक्स। उसके बाद आपके पास है thermodynamics, thermal and statistical mechanics, इसका बोलते हैं एसएसपी, ठीक है, एसएसएम, स्टैटिकल मैकेनिक्स यानी कि एसएम। तो इसमें आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आपके पास हो गया है, तो इसमें आप देखेंगे मैक्सवेल वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ये टॉपिक है, है ना। उसके बाद है आपका यहाँ पे मीन फ्री पाथ, देन आपके पास है यहाँ पे मीन फ्री पाथ के बाद आपके पास है थर्मल कंडक्टिविटी, डिफ्यूजन, तो ये है। तो ये आपका इस तरीके से कुछ यहाँ पर भी मैंने आपको दे रखा है। तो आई थिंक आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही होंगी, एकदम यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर आपका चल रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अब आप देखोगे तो आपको क्या मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका KVL, KCL, op amp, flip flop, registers और काउंटर्स और आपका, हम्म, काउंटर्स, फिर आपके ट्रांजिस्टर, डायोड, जेनर डायोड, ठीक है, और आपका बूलियन अलजेब्रा, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे करके जानी है, ठीक है। ये आपका इलेक्ट्रॉनिक्स का सिलेबस है। उसके बाद है आपका ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स में आपको दोनों पढ़ना है, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, ठीक है। अब बात करते हैं क्वांटम मैकेनिक्स की। तो क्वांटम में आपको यहाँ पे one dimension, two dimension, three dimension, potential well, simple harmonic oscillator, one dimension, two dimension, ठीक है, हाइड्रोजन एटम, ये सब चीज़ें हो गई हैं आपकी, ठीक। उसके बाद है आपका हाइड्रोजन एटम्स, फिर है आपके यहाँ पे perturbation theory, Schrodinger equations, angular momentum और ये सब चीज़ें, ठीक। तो इसको आपको यहाँ पे ठीक से करना है, ठीक। देन उसके बाद है आपके यहाँ पे स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपको रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, उसके बाद है आपके पास वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी, रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे फुल्ली रिवाइज करनी है, ठीक है। Raman spectroscopy, vibrational spectroscopy, rotational spectroscopy और उसके बाद है आपका जीमान इफेक्ट, तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद है न्यूक्लियर Physics में। न्यूक्लियर Physics में आप देखोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा क्या, यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, जैसे कि आपका हो गया न्यूक्लियर मास निकालने को आएगा आपको, ठीक है, cell model, semi empirical mass formula और mass parabola, binding energy curve, ठीक है, ये सब चीज़ें, अल्फा बीटा गामा दिखे, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे अच्छे से पढ़ के जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो बचेगा वो बचेगा आपका solid state physics, means SSP. Solid state physics में आपके पास से क्रिस्टलोग्राफी, तो क्रिस्टलोग्राफी में direct lattice, reciprocal lattice vectors, ये सब क्या होते हैं, ये सब का सब आ जाएगा। Hall effect, semiconductor, super conductor यानी कि सुपर कंडक्टिविटी, ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद है आपका free electron gas theory, free electron gas theory, और उसके बाद ये सब चीज़ें आपकी यहाँ पर लाइज करती हैं, ठीक। तो ये है आपका। उसके बाद हो गया ब्रेक प्लेन, ब्रिलियन जोन, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे अच्छे से करके जानी है। देन उसके बाद आपका यहाँ पे ये सब हो गया हमारा। तो ये हमने देखा है आपका पार्ट टू का सिलेबस। अब हम बात करते हैं पार्ट थ्री का सिलेबस। तो पार्ट थ्री जिसको हम बोलते हैं पीजी का, तो पीजी के सिलेबस में आप देखोगे तो आपका जो क्लासिकल मैकेनिक्स है क्लासिकल मैकेनिक्स में आपको यहाँ पर लैग्रंजियन, हैमिल्टोनियन, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको पूछी जाएंगी। और आपको पॉइजन ब्रैकेट्स ये है, और आपके पास है यहाँ पे कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन, ये है हमारे पास। तो इसको आपको यहाँ पे अच्छे से पढ़ के जाना है। फिर आपके पास है ईएमटी, ईएमटी में आपके पास है radiation due to dipole, wave guide, ठीक है, ये सब हो गया है। और आपके पास है रिटार्डेड पोटेंशियल, आपके पास क्या है यहाँ पे रिटार्डेड पोटेंशियल, ये टॉपिक है आपके। Then उसके बाद है आपका थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स स्टैटिकल मैकेनिक्स में आपके पास है Bose Einstein condensation, Fermi Dirac statics, Maxwell statics, ठीक है। उसके बाद है आपके पास यहाँ पर आ, ये सब हो गया। फिर आपके पास है फेज ट्रांजिशन, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे करनी है। उसके बाद है आपका क्वांटम मैकेनिक्स। तो क्वांटम मैकेनिक्स में आपको यहाँ पे डब्ल्यू के बी मेथड, ठीक है, स्कैटरिंग, और आपके पास है यहाँ पे फेज पार्शियल वेव एनालिसिस, ये हो गया है आपका। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे करना है। और एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है आइडेंटिकल पार्टिकल्स, ठीक है, ये रहा। फिर आपके पास है यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इलेक्ट्रॉनिक्स में आप देखेंगे आपके यहाँ पे हो जाएगा क्लैंपर और क्लीपर, ठीक है, clamper, clipper, half and full adder, ठीक है, फ्लिप फ्लॉप, काउंटर्स, ये सब चीजें हैं। उसके बाद है आपका एटॉमिक। एटॉमिक में आपका है Zeeman effect, Stark effect, LS coupling, hyper fine, hyper fine splitting, है ना, तो हाइपर फाइन स्ट्रक्चर, तो ये सब आपका एटॉमिक का है। उसके बाद है आपका न्यूक्लियर Physics. तो न्यूक्लियर Physics में आप देखोगे अल्फा, बीटा, गामा डीके, ठीक। उसके बाद है आपका यहाँ पर न्यूक्लियर सेल मॉडल, फिर है आपका यहाँ पर न्यूक्लियर सेल मॉडल, और उसके बाद है आपका यहाँ पर मेसॉन्स थ्योरी और न्यूक्लियर फोर्स, ज़्यादा नहीं है इसमें, और न्यूक्लियर फोर्स, ठीक। तो ये रहा आपका पार्ट थ्री का टॉपिक। अब पार्ट फोर का टॉपिक आपको पता है बीएड से रिलेटेड आएगा, ठीक है। पार्ट फोर्थ में आपको जो भी मिलेगा वो आपको बीएड से रिलेटेड मिलेगा, टीचिंग एबिलिटी से मिलेगा, ठीक है। उसका सिलेबस आपको पता ही होगा क्या क्या है। तो ये सारा का सारा यहाँ पे चीज़ें हैं। तो ये हमारा पूरा का पूरा सिलेबस था, मैंने आपको बताया है क्या क्या चीज़ें आपको अच्छे से यहाँ पे कवर करनी है सिलेबस में, ठीक है। तो ये हमारा सिलेबस था। तो ये आपका कुल मिला के RPSC Grade 1 के बारे में था। तो आपने देखा कि जो RPSC Grade 1 का पेपर होता है वो आपका दो पेपर होते हैं, paper one, paper two. Paper one में जनरल अवेयरनेस, जनरल स्टडी जिसको बोलते हैं वो आता है। पेपर टू में आपका part one for ten plus two, part two for graduation, part three for PG and part four for BEd and teaching ability, ठीक है। उसके क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चंस के मैंने आपको बता दिया कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, कितने क्वेश्चंस हर पार्ट में आएंगे, ये भी मैंने आपको बता दिया। तो कुल मिला के टोटल 150 क्वेश्चंस आपको एग्जाम में दिए जाएंगे। 300 मार्क्स का पेपर होगा और वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है। तो ये था। तो फ्रेंड आई थिंक आपको ये इन्फॉर्मेशंस अच्छी लगी हो और आपकी ये हेल्प करे इस एग्जाम्स को क्लियर करने में। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे, बाय बाय।